इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Article 154 के बारे में, Article 154 के बारे में। ये बताता है कि कोई भी राज्य का जो एग्जीक्यूटिव पावर है, मतलब जो कानून बनाने का शक्ति का जो पावर है, वो किसके पास रहता है। ठीक है, तो जो भी किसी भी राज्य में, मान लेते हैं कि बिहार या मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का राज्य का जो भी एग्जीक्यूटिव पावर होगा, कानून बनाने की क्षमता होगा, वो किस व्यक्ति के पास होगा, किस पद के पास होगा, तो वो होगा गवर्नर साहब के पास। ठीक है, और गवर्नर साहब के द्वारा ही कोई भी कानून वगैरह बनेगी। के द्वारा मतलब क्या हुआ, जैसे मान लेते हैं कि किसी आ, कोई भी कानून बना कोई भी राज्य में, जैसे कि मान लेते हैं एक मध्य प्रदेश में बना एक कानून जिसके अंतर्गत कोई भी व्यक्ति जो बाइक से जा रहा है, अगर वो हेलमेट नहीं लगाएगा तो उसको पाँच हज़ार रुपया का जुर्माना देना पड़ेगा। ठीक है, अब ये जो कानून तो बनाया आपका जो स्टेट काउंसिल है वो, ठीक है, कानून तो स्टेट काउंसिल वाले एमएलए बनाए, विधायक बनाए, विधायक बना दिए कानून, उस पर लेटर वगैरह आ गया, लेकिन लास्ट में सिग्नेचर किसके द्वारा अप्रूव किया जाएगा, सिग्नेचर किसका होगा या सील किसका होगा, तो वो होगा गवर्नर का। ठीक है, तो गवर्नर के नाम पर कोई भी कानून स्टेट में बनेगा या कोई भी एग्जीक्यूटिव पावर, कोई भी एग्जीक्यूटिव वाला काम होगा, मतलब कि कोई भी कानून वगैरह बनेगी, कोई भी आपका बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट वगैरह, मतलब जैसे कि आ, कोई भी ऑफिसर का ट्रांसफ़र वगैरह होगा, तो इस सिचुएशन का जो भी काम काम होगा वो करेंगे तो विधायक वगैरह ही करेंगे, तो सेंट्रल सॉरी आपका स्टेट गवर्नमेंट ही, लेकिन किसके नाम पर, गवर्नर के नाम पर। ठीक है, तो गवर्नर एक तरफ से नॉमिनल हेड हो गए स्टेट का। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही, एंड आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, and thank you very much.